हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत कक्षा पाँचवीं का आपका जो सब्जेक्ट है बच्चों अंग्रेजी, उसके अंतर्गत आपका बुक है पांचवा लेसन है इसमें फन विथ लैंग्वेज। इस वीडियो में बच्चों इस टॉपिक के सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिलेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। साथ ही इससे पहले के सभी लेसन्स के सॉल्यूशन चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। इससे पहले वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर करें व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि उनकी भी हेल्प हो। तो देखिए, answer the following questions in one और टू वर्ड्स, आपको एक या दो शब्दों में उत्तर लिखना है। तो देखिए पहला प्रश्न है बच्चों आपका, वो हैपन टू पास बाय। तो देखिए आपको उत्तर लिखना है इसका, if you pass by something you go past it, ये इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। वीडियो को रोककर आंसर आपको लिखना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, what type of noun is chair, countable और अनकाउंटेबल। आपका जो चेयर है वो काउंटेबल नाउन है फिर अनकाउंटेबल नाउन है, तो चेयर को हम गिन सकते हैं। तो उत्तर आपको लिखना है चेयर is countable noun, ये आपका उत्तर होगा। इसके बाद तीसरा है, Atul is a good boy, in the above sentence Atul is a noun और प्रोनाउन। तो देखिए अतुल में, अतुल इसमें क्या है, नाउन है या फिर प्रोनाउन है। तो उत्तर आपको लिखना है बच्चों अतुल is noun, क्योंकि व्यक्ति जो है नाउन के अंतर्गत आता है, आपको अतुल जो है नाउन होगा। इसके बाद देखिए आगे आपको बोला गया look the pictures given below and answer the following questions in one और टू सेंटेंस। नीचे दिए गए चित्र को आपको देखना है एवं प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में आपको लिखना है। तो देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं चित्र में, यहाँ पर देखिए स्कूल है और स्कूल में यहाँ पर आपको कुछ बच्चे हैं, यहाँ पर आपको टीचर दिख रहे हैं या खेल रहे हैं। तो देखिए इससे रिलेटेड नीचे आपको क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए आपका चौथा क्वेश्चन है, in this building a house और अ स्कूल। इस बिल्डिंग में जो हाउस है या फिर जो है स्कूल है, तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको स्कूल दिख रहा है। देखिए इसका उत्तर आपको लिखना है school, this building is a school, ये आपका राइट आंसर इसका होगा। इसके बाद देखिए आगे, are they children discussing with their sir और मैडम, किसके साथ डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको आपको लिखना है सर, सर के साथ जो है डिस्कस कर रहे हैं, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, ये इनके सर है। इसके बाद देखिए आगे, आगे हम बढ़ेंगे तो देखिए आगे छठवां क्वेश्चन है कि are there four girls in the group, तो इसका उत्तर हो जाएगा no, there are three girls in the group. क्या वहाँ आपको बोला गया तीन गर्ल्स है तो आपको नहीं लिखना है दो, there are three girls in the group, ये आपका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए आपका आगे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस आपको बोला गया है। क्वेश्चन नंबर सात है, define countable and uncountable noun, आपको डिफाइन करना है काउंटेबल नाउन और अनकाउंटेबल नाउन की परिभाषा और एग्जाम्पल सहित देना है। तो देखिए countable noun, countable nouns can be counted लिखना है, example an apple two apples, ये आपका एप्पल से आपका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए अनकाउंटेबल नाउन में आपको लिखना है काउंटेबल्स, अनकाउंटेबल्स नाउन, देखिए अन लग जाएगा यहाँ, uncountables nouns can be, can not be counted. Exam example में आपको लिखना है मिल्क, वाटर और फूड, ये आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। आपको यहाँ अन लगा देना है सामने, ये आपको पूरा उत्तर लिखना है, वीडियो को रोककर आप आंसर लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए आगे असेसमेंट फोर बच्चों यहाँ से आपका स्टार्ट हो जाता है, जिसमें Answer the following questions in one और टू वर्ड से मैं आपको बोला गया है, एक या दो शब्द में उत्तर आपको देना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, is pencil a proper noun और अ कॉमन नाउन। देखिए पेंसिल आपकी प्रॉपर नाउन है या फिर जो कॉमन नाउन है, तो उत्तर आपको लिखना है प्रॉपर नाउन, ये इसका सही उत्तर आपका होगा। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो देखिए look at the picture below and answer the following question in one और टू सेंटेंस। आपको एक या दो शब्दों में उत्तर देना है। आपको फिर से देखिए चित्र यहाँ पर दिया हुआ है, तो देखिए इसको फिर से आपको देखना है, जिसमें आपको स्कूल दिया हुआ है, यहाँ बच्चे खेल रहे हैं टीचर्स के साथ, और यहाँ पर लड़कियाँ हैं और लड़के हैं, तो इसको देखना है। फिर इसके बाद देखिए इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं। बोला है how many people are there in the picture, आपको पिक्चर में कितने लोग हैं, तो देखिए आप गिन सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो आपको देखिए दस दिख रहे हैं, तो आपको लिखना है ten people in the pictures, ये आपका इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए आगे, आगे बोला गया आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है give give five examples of proper noun and countable noun. तो आपको प्रॉपर नाउन का पांच एग्जाम्पल देना है और कॉमन नाउन के पांच एग्जाम्पल यहाँ पर देना है। तो देखिए आप बॉक्स में आप पहला लिखेंगे mercy Mercedes, Titanic, Russian, Central Ark zoo, Oreo, और इसमें लिखना है विम्बलडन। ये आपका इसका जो प्रॉपर नाउन का उदाहरण है। और इसके बाद आपका देखिए आगे कॉमन नाउन, तो कॉमन नाउन में लिखना है बच्चों mother, father, baby, child, toddler, toddler, teenager, इसका इसका आपका उत्तर हो जाएगा। आपको वीडियो को रुककर बच्चों पूरा आंसर लिखना है। इसके बाद देखिए आगे, तो आगे आपका नेक्स्ट लेसन है, सो पार्ट छः हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे।